हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़े हमारी वर्कशीट नंबर सिक्सटीन साइंस की उदासीकरण। उदासीकरण क्या होता है? उदास उदास, यानी कि उसके पास ना अच्छा है ना बुरा है, उसे हम उदासीन भी कहते हैं। पर उदासीकरण हमारे विज्ञान में मतलब क्या है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं आज। उदासीकरण किसी अम्ल और किसी क्षार के बीच में होने वाली अभिक्रिया को हम उदासीकरण अभिक्रिया कहलाती है। एक उदासीकरण अभिक्रिया को निम्नलिखित प्रकार से दर्शाया जाता है। उदासीकरण अभिक्रिया को हम लिखते कैसे हैं? अम्ल प्लस क्षारक एक क्या देता है हमारे? लवण और जल देता है। ठीक है, उदासीकरण का मतलब क्या है? देखिए अम्लीय जो होता है बहुत खट्टा खट्टा होता है, क्षारीय बहुत कड़वा कड़वा होता है। जब हम दोनों को मिला लेंगे तो क्या होएगा, चीजें ना तो खट्टी होगी और ना ही ज्यादा कड़वी होगी, तो वो क्या बन जाएगा, लवण बन जाएगा। ठीक है, और साथ ही साथ वो जल निकालेगा। इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, उदासीकरण अभिक्रिया कहते हैं। उदासीकरण अभिक्रिया में हमेशा कुछ ना कुछ उमेश, ऊष्मा जो होती है बाहर निकलती है। उदाहरण है कि एक उदासीकरण अभिक्रिया के दौरान बनने वाला लवण इस बात पे निर्भर करता है कि कौन सा अम्ल कौन सा सारा एक दूसरे के साथ प्रतिक्रिया करता है। जब सोडियम क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ प्रतिक्रिया करते हैं तो उदासीकरण अभिक्रिया होती है। सोडियम क्लोराइड नमक और जल का निर्माण करते हैं। इसे इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। देखिए उदासीकरण जो अभिक्रिया होती है वो इस पर डिपेंड करती है कि अम्ल कौन सा है और क्षार कौन सा है। जैसे एक दिया है हमारा एक सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये हमारा क्षार है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। ठीक है, इन दोनों को हमने इसकी अभिक्रिया कराई तो ये क्या बना रहा है, ये हमारा लवण बना रहा है। कौन सा, नमक वाला, सोडियम क्लोराइड। ठीक है, और साथ ही साथ हमारा जल बना रहा है। नमक कौन सा, जो हम खाते हैं वो वाला। अब देखिए जो लवण होता है, जो लवण बनता है वो किस पर डिपेंड करता है, किस पे निर्भर कर रहा है कि आपका अम्ल कौन सा है और आपका क्षार कौन सा है। क्षार और अम्ल बहुत सारे होते हैं, तो कई बार जब वो दोनों को मिलाते हैं तो ये इस पर निर्भर करता है कि ये दोनों किस तरह के हैं। लवण जो बनता है कई बार वो अम्लीय बनता है, कभी क्षारीय बनता है, कभी उदासीन बनता है। ठीक है, आपको एक क्रियाकलाप दिया गया है। क्रियाकलाप में देखिए आपको पहले एक, ये देखिए आपकी, ये आपकी क्या है, परख नली है। ठीक है, परख नली, और इसमें क्या कर रहे हैं, इसमें हम कुछ मिलाएँगे और फिर देखते हैं क्या होता है। कहता है कि किसी परख नली के एक चौथाई भाग को आपको तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से भर दीजिए। ये एक रंगहीन विलयन होता है। जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है वो एक रंगहीन विलयन होता है, यानी सॉल्यूशन होता है। फिनोफ्थलीन की कुछ दो से तीन बूंद परख नली में मिलाइए। फिनोफ्थलीन क्या होती है, आपको ये केमिकल जो है आपके केमिस्ट्री लैब में मिल जाएगा। अभी तो आपको अगर टीचर आपको कराएँगे तो सही बात है, और नहीं कराएँगे, अभी तो वैसे ही लॉकडाउन चल रहा है तो अभी टीचर कराने वाले ही नहीं है। पर देखिए फिनोफ्थलीन क्या होती है, ये सूचक बताता है कि कौन सा क्षार है और कौन सा अम्ल है। तो उसकी दो तीन बूंदें हम परख नली में डालेंगे तो क्या आएगा, परख नली को धीरे धीरे हिलाएँगे। फिनोल्फथलीन सूचक रंगहीन है, अम्ल से मिलाने पे इसका कोई रंग का परिवर्तन नहीं हुआ। जो फिनोप्थिलीन है वो उसका सूचक जो है वो कुछ नहीं बता रहा है, कोई भी रंग नहीं बता रहा है, तो इससे अम्ल पे कोई भी प्रभाव नहीं हुआ। हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रोक्साइड में हमने क्या किया, सोडियम हाइड्रोक्साइड में विलियम को एक ड्रॉपर में लीजिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में बूंद बूंद करके मिलाइए। पहले हमने क्या लिया, हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया और सोडियम हाइड्रोक्साइड को हमने एक क्या किया, ड्रॉपर में लिया और हमने जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल था, ठीक है, एक हमारा जो परख नली है उसमें क्या है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, उसके अंदर हमने एक ड्रॉपर से लिया और उसमें कुछ बूंद बूंद हम उसमें गिरा रहे हैं। क्या गिरा रहे हैं, हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड गिरा रहे हैं। अब क्या हुआ, जब हम धीरे धीरे उसे हमसे मिला रहे हैं तो क्या हो रहा है, जब तक हमारा हरा हल्का गुलाबी रंग ना आ जाए तब तक हमें उसे घुलाते रहना है, मिलाते रहना है, मिलाते रहना है। ये अभिक्रिया पता है कौन सी हो रही है, अभिक्रिया हमारी उदासीकरण अभिक्रिया हो रही है। इस स्थिति में परख नली में लिया गया जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है वो पूर्ण रूप से सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारक के साथ उदासीन किया जा चुका है। इस प्रक्रिया को हम उदासीकरण अभिक्रिया कहेंगे और ये इस तरीके से पूरी हो गई। ठीक है, उदासीकरण अभिक्रिया के तत्काल बाद यदि हम परख नली को छुएंगे तो हमें ये गरम गरम लगेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उदासीकरण अभिक्रिया में ऊष्मा निकलती है और ये ऊष्मा परख नली के तापमान को बढ़ा देती है। ठीक है, उसमें से ऊष्मा निकलती है, थोड़ी सी गर्मी निकलती है और वो क्या करती है, परख नली का तापमान बढ़ा देती है। हम इनके अब आंसर करते हैं। आंसर है इसका, पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें एक लवण किसी क्षारक के साथ अभिक्रिया कर लवण और जल का निर्माण करता है, तो उसका नाम है उदासीकरण। दूसरा है सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक दूसरे को उदासीन कर लवण और जल का निर्माण करते हैं, ये सत्य है या असत्य है, तो इसका आंसर सत्य है। तीसरा क्वेश्चन है कि उदासीकरण अभिक्रिया में निर्मित लवण अम्लीय, क्षारीय और उदासीन प्रकृति का हो सकता है। ये हमारा यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स है, अम्लीय, क्षारीय और उदासीन। ठीक है, आगे हमारा है यदि हम उदासीकरण अभिक्रिया के तत्काल बाद परख नली को स्पर्श करते हैं तो वो गर्म महसूस होती है, ऐसा क्यों होता है? तो इसका आपका आंसर है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उदासीन अभिक्रिया में ऊष्मा निकलती है और ये ऊष्मा क्या करती है, हमारी परख नली का तापमान बढ़ा देती है, इसलिए हमें वो गर्म लगती है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी ऐसी प्यारी प्यारी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.